What is up guys, welcome back to one more game play video. So guys, आज हम लोग वापस से खेलने जा रहे हैं Minecraft. तो गाइस, लास्ट वीडियो के बाद आप लोगों में से काफ़ी लोगों ने मुझे डिस्कॉर्ड में कहा कि मैंने जो है ये पीछे जो आप लोग डोर देख सकते हैं ये कैसे बनाया, क्योंकि ये जो डोर मैंने बनाई ये बिल्कुल techno gamerz के कैसल की तरह ही है। तो आप लोगों में से कुछ लोग इसका ट्यूटोरियल मांग रहे थे, तो आज हम लोग सीखेंगे कि इस तरीके का डोर कैसे बनाते हैं। एंड मैं आपको बता दूं कि वो जो techno gamerz का जो डोर था उसमें यहाँ पे बस ग्लास लगा हुआ है एंड मैंने यहाँ पे ये वुड लगा रखा है, बाकी तो पूरा एकदम सेम ही है। तो आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे इसे बनाते हैं। फिलहाल इस ज़ॉम्बी को ज़रा मार दे भाई, क्या हो गया। आज लगता है मेरी Mouse की सेंसिटिविटी काफ़ी ज़्यादा हो गई है। तो गाइस फटाफट से ना अभी हम लोग चलते एक नया वर्ल्ड बनाते हैं जिसमें कि हम लोग इसी तरीके का ट्यूटोरियल वीडियो बनाएंगे। तो फटाफट से इस वर्ल्ड को हम लोग बंद करते हैं एंड एक नया वर्ल्ड बनाते हैं। ओके गाइस, तो फटाफट से यहाँ पे हम लोग एक नया वर्ल्ड बनाते हैं जिसका नाम रखेंगे हम लोग ट्यूटोरियल। ओके, एंड इस वर्ल्ड में हम लोग बस ट्यूटोरियल का काम करेंगे एंड ये वर्ल्ड होने वाला है एकदम क्रिएटिव में, ताकि अपने को आसानी हो। फिलहाल ये वर्ल्ड बन रहा है, फटाफट से देखते हैं हम लोग कहाँ पे स्पॉन होते हैं। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे हम लोग वर्ल्ड में स्पॉन हो चुके हैं एंड अभी ना मैं क्या करता हूँ, कोई अच्छी सी लोकेशन देखता हूँ। तो गाइस इस पहाड़ी के ऊपर मुझे कुछ प्लेन जगह दिख रहा है, तो फटाफट से चलते हैं ऊपर में एंड यहीं पे अपना काम करेंगे। Let's go. तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ। तो अभी ना मैं क्या करता हूँ, फटाफट से वो सारी चीज़ों को अपने इन्वेंट्री में रख लेता हूँ, जो जो चीज़ें इस बिल्ड में ज़रूरत है। ऑलराइट गाइस, तो सारा सामान मैंने अपने इन्वेंट्री में रख लिया है। तो यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले लगेगा कुछ स्टिकी पिस्टन्स। तो मेरे ख्याल से आप लोगों का काम दस पिस्टन्स में हो जाएगा, लेकिन अगर आप लोग थोड़ा ऊंचा इसे बनाना चाहते हैं तो और भी पिस्टन्स लग सकते हैं। वैसे ये स्टिकी वाले पिस्टन्स है एंड इसके अलावा यहाँ पे रेडस्टोन डस्ट है, रेडस्टोन टॉर्च है, ये ट्रिप वायर हुक है एंड इसके अलावा स्ट्रिंग है एंड यहाँ पे कुछ ग्लास है जिससे कि मतलब कि हम लोग इसका वॉल टाइप का बनाएंगे एंड यहाँ पे कुछ स्लैब्स लगेंगे एंड ये कुछ ब्लॉक्स लगेंगे इसे ढकने के लिए। तो फिलहाल हम लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पे रखते हैं पिस्टन। तो यहाँ पे मैं छः पिस्टन लगाने वाला हूँ। तो एक दो तीन चार पाँच छः, लेट्स गो. तो आप लोग इधर सात आठ जितना चाहे उतना लगा सकते हैं या फिर कम भी लगा सकते हैं। एंड अभी क्या करना होगा ना, यहाँ से आपको दो ब्लॉक सॉरी यहाँ से चार ब्लॉक का गैप देना है एंड एक पिस्टन यहाँ पे लगाना है। वेट, ये कुछ इस तरीके से फेस होगा एंड यहाँ पे एक बार मैं गिन लेता हूँ, एक दो तीन चार। ऑल राइट, ये चार ब्लॉक का गैप है एंड इधर भी मैं छः पिस्टन्स लगा देता हूँ फटाफट से। ओके, तो ये हो चुका है। इसके अलावा मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे लगाना है ग्लास। तो कुछ इस टाइप से मैं ग्लास भी लगा देता हूँ एंड इस तरफ भी मैं ग्लास लगा देता हूँ। तो ये जब एक्टिवेट होंगे तो ये दोनों यहाँ पे इधर आ जाएंगे, यानी कि अपना डोर बंद हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ से हम लोग इसे कवर कर देंगे स्टोन ब्रिक्स की मदद से। ओके, तो अभी हम लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पे करते हैं ये रेड स्टोन का काम। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे करूँगा एक गड्ढा कुछ इस टाइप से एंड यहाँ पे मैं एक ये प्लेस कर देता हूँ। एंड यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि एक ये स्टोन ब्रिक्स रख देता हूँ, तो इससे क्या होगा कि इसका सिग्नल जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। Let's go. तो ये एक्टिवेट हो चुका है। तो अभी हमें इस सिग्नल को ऊपर तक पहुँचाना है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पे एक ब्लॉक लगाते हैं, एक ब्लॉक यहाँ लगाते हैं एंड इसको कुछ इस तरीके से वेट, इसे इस तरीके से मैं रोटेट कर देता हूँ। तो ये दूसरा भी एक्टिवेट हो गया है। तो अभी मुझे इसे ऊपर तक पहुँचाना है कुछ इसी तरीके से। ऊपर देखता हूँ ये यहाँ पे लगा करके एंड इसके अलावा मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे एक और ब्लॉक लगाऊंगा कुछ इस टाइप से, और ये वाला जो है इसको मैं कुछ इधर रख दूंगा। एंड अभी मुझे यहाँ से घुमा करके इसे लाना पड़ेगा कुछ इस टाइप से। ऑलराइट, तो ये लगाता हूँ यहाँ पे एंड ये हो चुका है और काफ़ी सारे पिस्टन्स एक्टिवेट एंड ये एक बच गया है, तो इसको भी मैं फटाफट से कर देता हूँ। तो गाइस, तो इसे ऊपर पहुँचाने के लिए अभी हम लोग एक ब्लॉक यहाँ लगाएंगे एंड इसके अलावा एक इधर लगाता हूँ एंड इधर से मुझे इसे कुछ वेट, ये तो बंद हो गया, तो मुझे कुछ इस टाइप से इसे रोटेट करना पड़ेगा एंड यहाँ से ले जाके इसे ऊपर कनेक्ट कर देना है। तो ये आप लोग देख सकते हैं सारे के सारे पिस्टन्स यहाँ पे एक्टिवेट हो गए हैं। तो सेम प्रोसेस हमें इधर भी रिपीट करना है इस तरीके से। तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे फटाफट से एक गड्ढा करते हैं एंड वैसे भी हमें दो ब्लॉक का डिग करना पड़ता है एंड इसके ऊपर हमें ये लगाना पड़ता है एक स्टोन ब्रिक। एंड गाइज यहाँ पे आप लोग क्वार्ट्स भी यूज़ कर सकते हैं एंड ये हो चुका है एक्टिवेट एंड अभी बस हमें इसे ऊपर तक पहुँचाना है। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दोनों मतलब कि पिस्टन्स एक्टिवेट हो गए दोनों साइड के, और यहाँ पे ये जो डोर है ये कुछ इस तरीके से बंद हो चुका है। तो अभी हम लोग अगर चाहे तो यहाँ पे ना ऐसे करके बाउंड्री बना देते हैं फटाफट से। ओके, तो यहाँ पे मैंने एक बाउंड्री बना दिया दोनों तरफ ताकि यहाँ पे हम लोग जा सके अंदर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये गेट अभी बंद है, तो इसे अभी हमें खोलने के लिए मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ उससे पहले कि ये वाला जो वॉल मैंने बनाया है जैसा कि, तो ऐसा ही वॉल मैं इस तरह भी बना देता हूँ फटाफट से। बाकी यहाँ पे रात हो गई है तो मैं ना फटाफट से यहाँ पे दिन कर देता हूँ 3 2 1। ऑल राइट, यहाँ पे दिन हो चुका है, लेट्स गो. एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने वहाँ पे तो पीछे ये वॉल बना दिया है, तो इस तरफ भी मैं वॉल बना देता हूँ ताकि ये जो पिस्टन है ये ढक जाए। ओके, तो ये बन चुका है अपना मस्त सा बाउंड्री एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फिलहाल तो ये बंद है। तभी हमें इसे खोलने के लिए क्या करना होगा कि एक ब्लॉक यहाँ का तोड़ना है, एक ब्लॉक यहाँ का। एंड अभी मैं क्या करता हूँ, वैसे गाइज अगर आप लोग यहाँ पे ये वाला ब्लॉक तोड़े तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि वहाँ पे ना रेड स्टोन का इंटरफेरेंस हो जाएगा फिर। तो ये कुछ अगर हम लोग इस तरीके से तोड़ दें एंड सेम अगर हम लोग जाएँ उस तरफ एंड ये जो बीच वाला ब्लॉक है इधर का तोड़ दे एंड एक ब्लॉक इधर का, और यहाँ के पीछे में हम लोग एक एक ब्लॉक लगा देते हैं फटाफट से। तो कुछ इस टाइप से लगा देता हूँ मैं। तो फिलहाल ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है। तो यहाँ पे बस हमें दोनों तरफ ये ट्रिप वायर हुक जो होते हैं ये लगाने हैं और यहाँ पे बीच में दो स्ट्रिंग्स लगा देना है। तो यहाँ पे जब आप लोग चलेंगे तो एक टक टक की आवाज़ें आएगी। तो सेम हमें उस तरफ भी जाके बना देना है। तो एक मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, एक यहाँ लगा देता हूँ एंड इधर मुझे क्या करना होगा कि ये लगा देना है। बाकी मुझे लगता है अगर आप लोग यहाँ कारपेट बिछाएंगे तो ये काम नहीं करने वाला है, तो नीचे कारपेट बिल्कुल भी मत बिछाइएगा। गाइस अगर अभी हम लोग इस पर पास करने की कोशिश करें तो ये खुलने वाला नहीं है, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने इसका कनेक्शन इधर से नहीं किया है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि हमें वो रेडस्टोन का टॉर्च ढूंढना पड़ेगा जो कि हम लोगों ने यहाँ नीचे में छिपा करके रखा है। तो उसके लिए मैं देख लेता हूँ, पिस्टन है इस वाले ब्लॉक के नीचे, मतलब कि अपना जो ये रेडस्टोन का टॉर्च होगा वो भी यहीं कहीं पे होना चाहिए। तो मैं ना थोड़ा इधर ज़मीन को आराम से डिग कर लेता हूँ। वेट, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गई, एक रेडस्टोन यहाँ से टूट चुका है, बट उसे हम लोग फिक्स कर देंगे। फ़िलहाल तो हमें अभी इसका काम है। तो हम लोग को थोड़ा सा इधर ऐसे रोटेट करते हुए इसे लेके जाना होगा। तो ये रहा कुछ, मैं अभी क्या करता हूँ ना, एक रेडस्टोन यहाँ लगाता हूँ एंड इसको रोटेट करते हुए ऊपर तक ले जाता हूँ एंड यहाँ से इसे ऐसे घुमा देता हूँ एंड इसको मुझे इसमें कनेक्ट कर देना है। वेट, तो इसके लिए मुझे यहाँ पे कुछ ब्लॉक्स लगाने पड़ेंगे। तो फटाफट से यहाँ से डर्ट ले लेते हैं हम लोग। ओके, तो ये डर्ट को मैं इस पर फिर से बंद कर देता हूँ। बाकी आपको ध्यान देना है कि ये वाला बंद बिल्कुल भी होना नहीं चाहिए। यहाँ पे आप लोग एक स्लैब लगा सकते हैं ताकि ये कनेक्शन में प्रॉब्लम ना आए। तो अभी मैं इसको क्या करता हूँ ना, इसे तोड़ता हूँ, इसको सीधा सीधा ही ऐसे कनेक्ट कर देते हैं। ओके, तो ये फ़िलहाल कुछ ठीक लग रहा है। फ़िलहाल यहाँ पे मैंने एक ब्लॉक तोड़ दिया था जिसको कि मुझे रिपेयर करना पड़ेगा। तो ये लो, ये भी हो चुका है। अब ये आप लोग देख सकते हैं ये राइट साइड वाला बंद है, तो अभी हम लोग जैसे ही जाएंगे ये खुल जाएगा। तो अभी हम लोगों ने लेफ़्ट साइड में कनेक्शन नहीं किया इसलिए लेफ़्ट साइड वाला खुल नहीं रहा है, बाकी राइट साइड वाला एकदम मस्त काम कर रहा है। तो सेम कनेक्शन हमें इस तरफ से भी करना पड़ेगा। ओके गाइस, तो लेफ्ट साइड का भी कनेक्शन हो चुका है, बट लेफ्ट साइड में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी क्योंकि जब मैं यहाँ पे रेड स्टोन लगा रहा था तो, तो ये इससे कनेक्ट हो जा रहा था। तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक रिपीटर लगा दिया ताकि ये अपना आराम से इधर से घूमते हुए सीधे नीचे इस वाले जो रेड स्टोन टॉर्च है इसमें चले जाए। तो अभी इससे एक दिक्कत आ गई है कि ये लेफ़्ट वाला थोड़ा लेट से खुल रहा है, तो मुझे यहाँ पे भी एक रिपीटर लगाना पड़ेगा कुछ इस टाइप से। वेट, ऑलराइट, तो अभी ये बिल्कुल परफेक्टली काम करना चाहिए। Let's go. तो अभी हम लोग आराम से अंदर जा सकते हैं। ऑलराइट, तो दोनों साइड का तो यहाँ पे हो चुका है। तो अगर हम लोग यहाँ से एंट्री मारेंगे तो ये गेट हमारे लिए खुल जाएगा, बट जब हम लोग यहाँ से जाएंगे तो ये तो खुलेगा नहीं क्योंकि अभी तक हम लोगों ने इधर का कनेक्शन नहीं किया है। तो एक बार और मैं सुबह कर देता हूँ एंड उसके बाद आगे का काम करेंगे।
राइट, लेट्स गो। तो यहाँ से अभी मुझे क्या करना चाहिए ना, एक और इधर ही ये रिपीटर वाला ही जुगाड़ लगा देना चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा हम लोग डिले यहाँ पे दे सकते हैं। तो एक रिपीटर मैं इधर भी लगा देता हूँ, लेट्स गो। और अभी मुझे बस सिंपली कुछ इस टाइप से इसे कनेक्ट कर देना है इस वाले ब्लॉक में। एंड सेम मुझे इधर से भी ले जाते हुए इसे थोड़ा इधर से घुमाते हुए इसे ले जाना पड़ेगा। बाकी आप लोग ये रेडस्टोन का काम अंडरग्राउंड भी कर सकते हैं, वैसे मैं अभी ऊपर ही कर रहा हूँ। तो अगर हम लोग इसे इस वाले में भी कनेक्ट कर देंगे ना तो ये काम करने लगेगा। तो अभी चलते देखते ये काम करता है या नहीं। तो ये लेफ़्ट वाला काम शायद से नहीं कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है ना, थोड़ा सिग्नल वीक पड़ जा रहा है। तो मुझे अभी इधर ही से ले जाना पड़ेगा इसे। ओके, तो ये एक ब्लॉक हो चुका है, एक यहाँ से दे देता हूँ एंड एक यहाँ से दे देता हूँ। लेट्स गो, ये वाला तोड़ देते हैं, ये किसी काम का नहीं है। ओके गाइस, तो फाइनली इधर से भी काम कर रहा है एंड पीछे से भी जाएंगे तो ये भी काम कर रहा है। लेट्स गो। तो ये डोर का मैकेनिज्म कुछ इस टाइप से है, तो आप लोग भी इसे अपने कैसल में बना सकते हैं। वैसे कैसल क्यों, आप लोग अपने घर में भी इसे बना सकते हैं, मतलब कि Minecraft वाला घर, आप लोग असली घर में ये मत बनाने लग जाना। फिलहाल आप लोग एक बार कनेक्शन देख लो, एक बार स्क्रीनशॉट मार लो इसका, ताकि आप लोग बाद में इसे बिल्ड कर सको। तो ये कुछ इस टाइप से मैं एक बार 360 आप लोगों को दिखा देता हूँ। ओके, तो ये कुछ अभी इस टाइप से बन चुका है। तो अभी बस ये थोड़ा अजीब इसलिए लग रहा है क्योंकि ये हम लोगों ने खुले एरिया में बनाया एंड खुले एरिया में कोई गेट बनाता है भला। सो गाइस, फिलहाल इस वीडियो के लिए मैं इतना ही रखता हूँ। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, एंड अगर आप चैनल पे नए आ गए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड मुझसे बात करने के लिए आप लोग डिस्कॉर्ड सर्वर भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में, और डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का भी लिंक है, उधर भी मुझे फॉलो कर लीजिएगा। तो गाइस मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।